नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। सभी को गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम, जय हिंद। उम्मीद करता हूं कि आप लोग एकदम स्वस्थ, मस्त और खुशहाल होंगे। डियर, बात करेंगे डीएलएड अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर कहीं ना कहीं कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को एक कड़ी फटकार लगाई गई है। बात करेंगे अशासकीय स्कूलों में कहीं ना कहीं जो भर्तियां हैं उनकी प्रक्रिया को हरी झंडी दी गई है और जो डाटा है वो पूरी तरीके से तलब किया गया है। पूरे वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, सारे डाउट आपके एक ही वीडियो पर क्लियर करने की कोशिश करेंगे। जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। डियर, आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले न्यूज आप देख सकते हैं, सहायक अध्यापक भर्ती मामले में सरकार से मांगा गया जवाब। जैसा कि आप जानते हैं कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनहत्तर हजार से सहायता प्राप्त जो टीचर्स भर्ती हुई थी डियर, उसमें जो चयनितों की नियुक्ति का आदेश हुआ था उसमें पालन करने की मांग से जुड़ी अवमानना याचिका पर राज्य सरकार से जवाब मांगा है। जैसा कि आप जानते हैं कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में दो बड़े पेच कहीं ना कहीं भर्ती प्रक्रिया को प्रभावित कर रहे हैं। पहला मामला अड़सठ सौ की आरक्षण की सूची जो जारी की गई थी, जिसमें रिजर्वेशंस को लेकर के कुछ गड़बड़ियां आई थी और जिसके कारण योगी सरकार ने अड़सठ सौ की एक सूची जारी कर दी थी, लेकिन उस सूची को पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया है लखनऊ खंडपीठ हाईकोर्ट के द्वारा। निश्चित तौर पर उनहत्तर हजार में अभी एक अंक वालों का ये मैटर है, जिसमें एक अंक से वंचित छात्रों को नियुक्ति पत्र देने का आदेश जारी किया गया था कोर्ट की तरफ से। फिलहाल सरकार ने अभी तक उनको कोई नियुक्ति पत्र नहीं दिया है। इस संदर्भ में कहीं ना कहीं अवमानना याचिका जो जारी की गई है और निश्चित तौर पर यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई के लिए जुलाई के प्रथम सप्ताह में पेश करने का निर्देश दिया है। कोर्ट के आदेश पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज अनिल भूषण चतुर्वेदी जी कोर्ट में पेश हुए। उन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर आवेदन मांगे गए और लिस्ट तैयार कर सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज को भेज दी गई है। यानी कि कोर्ट में पहुंचे थे अनिल भूषण चतुर्वेदी जो पीएनपी कार्यालय के प्रमुख हैं, और उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है कि आवेदन इनके लिए गए थे और इनकी लिस्ट पूरी तरीके से भेजी गई है सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज को। यहाँ पर लिखा हुआ है, अड़सठ सौ सहायक अध्यापक भर्ती मामले में कुछ अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ में याचिका दायर की है। कोर्ट ने पुनर्विचार करने का निर्देश दिया है, जिस पर अमल किया जा रहा है, जिस पर कोर्ट ने हलफनामा दाखिल करते का आदेश देते हुए सचिव की हाजिरी माफ कर दी है। यह आदेश न्यायमूर्ति रोहित रंजन अग्रवाल ने अश्विनी कुमार त्रिपाठी की अवमानना याचिका की सुनवाई करते हुए दिया है। निश्चित तौर पर जो ये एक अंक वालों को नियुक्ति पत्र नहीं मिल रहा है डियर, उसका जो मेन मामला है वो अड़सठ सौ की सूची का मामला है, क्योंकि सिंगल बेंच से अड़सठ सौ सूची का जो मामला है वो रद्द हुआ है लखनऊ खंडपीठ के द्वारा, लेकिन कुछ अभ्यर्थी अब डबल बेंच चले गए हैं। तो वहां पर ये बातें आ रही हैं कि पुनर्विचार की बातें की गई हैं। तो निश्चित तौर पर जब तक अड़सठ सौ शिक्षक साथियों को नियुक्ति प्रक्रिया सरकार नहीं दे देगी, तब तक उनहत्तर हजार में एक अंक वालों को जो नियुक्ति पत्र प्रक्रिया है वो भी पूरी तरीके से रुकी रहेगी, क्योंकि सरकार ये जानती है कि हो सकता है अड़सठ सौ शिक्षक भर्ती में डबल बेंच से मामला कहीं ना कहीं फिर अभ्यर्थियों की तरफ पलटे, इसीलिए फिर मेरिट बनाने में दिक्कतें आएंगी। तो इसीलिए वो दोनों जो मामले विवादित हैं उनको एक ही साथ सुलझाना चाहती है। बात कर लेते हैं अगली खबर की।
तो अगली खबर आप देख सकते हैं, हर डीएलएड प्रशिक्षु को कराना होगा एक बच्चे का प्रवेश। यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रदेश में स्कूल छोड़ चुके या स्कूल में प्रवेश न लेने वाले बच्चों को प्रवेश दिलाने के लिए जहाँ कई अभियान चल रहे हैं, वहीं अब अभियान में डीएलएड प्रशिक्षुओं को भी शामिल करते हुए उनके लिए लक्ष्य निर्धारित किया गया है। डियर, अब आप जो कोई भी साथी बीटीसी या डीएलएड में एडमिशन्स लेकर के उसका प्रशिक्षण प्राप्त कर रहा है तो उसको कहीं ना कहीं एडमिशन्स एक दो बच्चे का हर हालत में कराना होगा। यहाँ पर लिखा है पाँच से अधिक प्रवेश कराने पर देंगे प्रशस्ति पत्र। अगर कोई पाँच से ज़्यादा बच्चों का प्राइमरी में नामांकन करा देता है डीएलएड का प्रशिक्षु साथी, तो उसको प्रशस्ति पत्र सरकार की तरफ से दिया जाएगा। बात कर लेते हैं अगली खबर की। तो अगली खबर आप देख सकते हैं, प्रदेश के तीन सौ इकतीस सहायता प्राप्त महाविद्यालयों का मामला, तृतीय चतुर्थ श्रेणी कर्मियों की भर्ती की तैयारी शुरू। निश्चित तौर पर प्रदेश के जो तीन सौ इकतीस अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय हैं उनमें ग्रेड थ्री और ग्रेड फोर्थ के पदों की जो भर्ती प्रक्रियाएं हैं वो शुरू की जाएंगी, क्योंकि शिक्षा निदेशालय में सहायक निदेशक उच्च शिक्षा डॉक्टर बी एल शर्मा ने सभी क्षेत्रीय उच्च अधिकारियों को 18 अप्रैल को पत्र लिख करके अल्पसंख्यक समेत सभी जितने भी अशासकीय महाविद्यालय हैं वहां पर कितने कर्मचारी स्वीकृत हैं, कितने पद रिक्त हैं, सभी का जो ब्यौरा है वो तलब कर लिया है। डियर, आप देख सकते हैं अशासकीय कॉलेजों में कर्मचारी भर्ती की तैयारी, मांगा गया ब्यौरा, दस साल पहले मांगी गई थी सूचना, एक हज़ार तिरालीस पद थे खाली। तो आप देख सकते हैं ये एक बड़ी भर्ती की तैयारी निश्चित तौर पर जो है कहीं ना कहीं शासन स्तर पर इसकी सुगबुगाहट तेज हो गई है और जो अशासकीय महाविद्यालय में पद रिक्त हैं उनको जल्द से जल्द जो भरने की कवायद है वो योगी सरकार शुरू करेगी। डियर, बात कर लेते हैं अगली खबर की। तो अगली खबर पेपर लीक से संबंधित है। जैसा कि आप जानते हैं कि राजस्थान में लोक सेवा आयोग यानी कि आरपीएससी के जो सदस्य हैं बाबूलाल कटारा ने द्वितीय श्रेणी अध्यापक भर्ती परीक्षा 2022 का पेपर लीक करने के लिए कथित तौर पर 60 लाख रुपए लिए थे। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बुधवार को जानकारी दी है। पुलिस के विशेष समूह एसओजी ने इस पेपर लीक मामले में कटारा के साथ उनके भतीजे विजय कटारा और आरपीएस के एक चालक गोपाल सिंह को मंगलवार को हिरासत में ले लिया है। इन तीनों को उदयपुर की एक अदालत में पेश किया गया, जहां से उन्हें उनतीस अप्रैल तक पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। एसओजी के एडीजी अशोक राठौड़ ने यहां संवाददाताओं को बताया है कि जांच के दौरान यह बात सामने आई है कि पेपर सेट कराने की जिम्मेदारी बाबूलाल कटारा की थी। तो आप देख सकते हैं राजस्थान में कहीं ना कहीं लोक सेवा आयोग में इतनी बड़ी धांधली देखने को मिली है कि शिक्षक भर्ती का जो पेपर है वो पूरी तरीके से साठ लाख रुपए में कहीं ना कहीं लीक किया गया है। डियर, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से पेपर लीक की जो घटनाएं हैं वो प्रत्येक राज्य में देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं इसमें कोई शिक्षा विभाग से जुड़े अधिकारी होते हैं या कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं शासन स्तर से जुड़े किसी न किसी कर्मचारी का हाथ जरूर होता है। डियर, बात कर लेते हैं बीएड पात्रता विवाद को लेकर के, जो मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में लंबित है उसका आर्डर आप जानते हैं कि अप्रैल लास्ट तक हर हालत में माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिलीवर्ड कर दिया जाएगा, क्योंकि उसके बाद काफ़ी ज़्यादा गर्मियों की छुट्टी है, कोर्ट इत्यादि बंद रहेगा। निश्चित तौर पर उम्मीदें पूरी हैं कि बीस से तीस अप्रैल के बीच में जो कॉज लिस्ट जारी होगी माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आर्डर की, उसमें बीएड पात्रता विवाद का जो कॉज लिस्ट है निश्चित तौर पर वो दिखाई देगी। पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। इसी तरह की सटीक ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।